प्रिय मित्रों, इस वीडियो में आप देखेंगे कि ये जो रोगी है ये एक कंप्लेंट लेके आया था कि उसकी नाभि में से पस जैसे कुछ निकलता है। तो प्रथम दृष्टया ऐसा दिखाई देता है कि ये एक umbilical sinus हो सकता है, लेकिन जब इस पेशेंट को एग्जामिन किया गया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक umbilical hernia का पेशेंट है जिसमें के बाहर हर्निएशन बल्ज, बल्ज हो रहा है और प्रॉपर हाइजीन मेंटेन न करने के कारण से इस स्किन का एक साइड जो है वो इन्फेक्टेड होकर के वहाँ पे अल्सरेशन हो गया है। और इसी अल्सरेशन के कारण से, जबकि उसके नीचे आप स्किन देख सकते हैं कि वो प्रॉपर है कि उसमें कोई इन्फेक्शन नहीं है, केवल बीच वाला जो एरिया है उसमें इन्फेक्शन हो रहा है। तो ऐसी कंडीशन में हमें क्या करना है कि हमें सबसे पहले इसको क्लीन करके अच्छे से इसको इसके ऊपर ड्रेसिंग अप्लाई करनी है, साफ़ रखना है, हाइजीन मेंटेन रखनी है इसको, और ये विद इन ए वीक मैनेज हो जाता है। और उसके बाद इस पेशेंट को फिर हम आगे के लिए Surgery के लिए प्लान कर सकते हैं। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी यहाँ पर ये है, आप देख सकते हैं कि ये आराम से रिड्यूस हो रहा है और इन्फेक्शन केवल सुपरफिशियल है, केवल त्वचा तक ही सीमित है, ये नीचे नहीं गया हुआ है और किसी भी प्रकार का अंदर से कोई इसमें ना तो साइनस है ना ही कोई इन्फेक्शन है। तो इस केस में हम बेसिकली सबसे पहले इसको इन्फेक्शन को दूर करके पेशेंट से ऑपरेशन की आगे प्लान करते हैं और पेशेंट को आग्रह किया जाता है कि वो हाइजीन मेंटेन रखें। इस प्रकार के केसेस में यही सफिशिएंट होता है। धन्यवाद।